आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gm study में। आंसर शीट कंप्लीट करने के बाद मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दूंगा, आप वीडियो को स्किप करके ना जाइएगा, ठीक है। आंसर जब हो जाएगा तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। पहला क्वेश्चन क्या आपका, हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है? ये आपका रावी नदी के किनारे अवस्थित है। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, विक्टोरिया टर्मिनल किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? ये आपका नवगोथिक शैली का उदाहरण है, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या आपका, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो ये आपका 1336 ईस्वी में हुई थी। आगे यहाँ पर देखिए fourth number question, Mahatma Gandhi दक्षिण अफ्रीका से भारतवर्ष कब लौटे? तो ये आपका 1915 ईस्वी में। आगे यहाँ पर देखिए question number five, question number five क्या आपका, महावीर का जन्म कहाँ हुआ? तो ये आपका कुंडलवन में, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए question number six, question number six क्या आपका, आयंगर व्यवस्था संबंधित थी? तो इसका उत्तर होगा विजयनगर साम्राज्य से, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए question number seven, question number seven क्या आपका, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? इसका उत्तर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यानी ऑप्शन नंबर फोर। आगे यहाँ पर देखिए question number eight, question number eight क्या आपका, भारत का राष्ट्रगान कौन सा है? इतना सिंपल क्वेश्चन पूछा गया, जनगणमन अधिनायक। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, आईना अकबरी की रचना किसने की? अबुल फजल ने, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, और क्वेश्चन नंबर टेन क्या आपका, गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इसका उत्तर होगा गोपाल कृष्ण गोखले। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं next question number eleven, question number eleven क्या आपका, अब अशोक के अभिलेखों में कितने प्रकार के प्रांत का उल्लेख है? तो पांच प्रकार के, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या आपका, भारतीय संविधान में संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है? इसका उत्तर ब्रिटेन होगा। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, फूट डालकर विजय प्राप्त करने का कार्य सर्वप्रथम किस राजा ने किया? अजातशत्रु ने। आगे यहाँ पर देखिए question number fourteen, question number fourteen क्या आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, और क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या आपका, सिंधु घाटी सभ्यता के समाज का स्वरूप क्या था? देखिए बहुत सारे स्टूडेंट के माइंड में यहाँ पर पितृसत्तात्मक भी होगा, सॉरी मातृसत्तात्मक भी होगा और पितृसत्तात्मक, यानी ऑप्शन नंबर सी मारकर आए होंगे। और मैंने आपको बताया था कि वहाँ पर मातृदेवी की भी पूजा की जाती थी और शिव भगवान की भी पूजा की जाती थी, तो दोनों को रिस्पेक्ट मिलता था, याद रखिएगा, ठीक है। इसका उत्तर ऑप्शन नंबर तीसरा होगा, इतना याद रखिएगा, आप कहीं भी भटकिए मत, क्योंकि आप देखिए ना वहाँ पर शिव भगवान की भी पूजा होते थे, ठीक है, और मातृदेवी की भी पूजा करते थे, तो यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर तीसरा होगा। बाकी आप लोग एनसीईआरटी बुक से देखकर अगर गलत होगा ये तो आप हमें बताइएगा, लेकिन मुझे नहीं लगता। आगे यहाँ पर देखिए धम्म की नीति की शुरुआत किसने की? तो इसका उत्तर होगा अशोक ने। आगे देखिए next question, gateway of India का निर्माण कब हुआ? 1911 ईस्वी में। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, जित्तल क्या था? तो सिक्का था, ठीक है।
आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या आपका प्लासी की लड़ाई कब लड़ी गई? ये प्लासी युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। आगे यहाँ पर देखिए बीस नंबर महाभारत की रचना किसने की? वेदव्यास ने। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट आईना अकबरी को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो इसको पाँच भागों में बांटा गया है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस, विजयनगर स्थानीय मातृदेवी कौन थी? विजयनगर की स्थानीय मातृदेवी पंपा देवी थी। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस और क्वेश्चन नंबर तेईस के आपका दामिन ए कोह किसे कहा जाता है? इसका उत्तर होगा संथाल परगना क्षेत्र को, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए भारत में प्रचलित सती प्रथा का उल्लेख किस विदेशी यात्री ने किया? इसका उत्तर होगा बर्नियर, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस और क्वेश्चन नंबर पच्चीस के आपका बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो इसका उत्तर उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, ठीक है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका फोर्ट सेंट जॉर्ज की स्थापना कहाँ हुई? तो इसका उत्तर मद्रास यानी जो अभी चेन्नई है नाम से। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका ऑपरेशन पोलो के द्वारा किस देशी रियासत को भारत के संघ में जोड़ा गया? तो इसका उत्तर होगा हैदराबाद, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस और क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या आपका भारत का अंतिम वायसराय किसे माना जाता है? इसका उत्तर है आपका लॉर्ड माउंटबेटन। ये आपको कल ही के वीडियो में या आज के वीडियो में मैंने बताया था, जो मेरा कंप्लीट वाला वीडियो था कि आप लोग अंतिम जो वायसराय है उसी को मारिएगा, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट करो या मरो का नारा किसने दिया? महात्मा गांधी ने दिया था। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तीस और क्वेश्चन नंबर तीस क्या आपका काला कानून किसे कहा जाता है? ये आपका रॉलेट एक्ट को कहा जाता है। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट भारत आने वाले पहले यूरोपियन कौन थे? इसका उत्तर होगा पुर्तगाली। आगे यहाँ पर देखिए बत्तीस नंबर और बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका मुगल कालीन चित्रकला किसके शासनकाल में चर, चरम उत्कर्ष पर पहुंची? तो इसका उत्तर होगा जहांगीर, यानी ऑप्शन नंबर तीसरा, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तैंतीस। क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या आपका त्रिपिटक साहित्य किस धर्म से संबंधित है? ये आपका बौद्ध धर्म से है, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका चौंतीस नंबर कैप्टन हकिंग्स किस मुगल दरबार में आए थे? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा जहांगीर के। आगे यहाँ पर देखिए पैंतीस नंबर गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ? ये आपका उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से आरंभ हुआ? तो इसका उत्तर होगा मेरठ से। आगे यहाँ पर देखिए सैंतीस नंबर नयनार संत पूजा करते थे, किसकी पूजा करते थे? शिव की। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट अड़तीस नंबर, अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका डांडी किस राज्य में स्थित है? ये आपका गुजरात में है, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए उनचालीस नंबर, उनचालीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका जजिया कर किससे लिया जाता था? जिम्मियों से। यहाँ पर धिम्मिया लिख दिया है, तो यहाँ पर इसका उत्तर ऑप्शन नंबर फोर होगा।
आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चालीस, क्वेश्चन नंबर चालीस क्या आपका हाथी गुफा अभिलेख किससे संबंधित है? तो ये आपका खारवेल से संबंधित है। रुकिए रुकिए, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, ठीक है। बहुत सारे यूट्यूबर, अभी बड़े बड़े यूट्यूबर आपको बोलेंगे कि आप वीडियो बनाकर बताइए कि मेरे चैनल के माध्यम से आया हुआ, लेकिन आप सच्चाई बताइएगा जो मेरे पास पहले से पढ़ रहे हैं, ठीक है। आप चाहो तो वीडियो के माध्यम से बता सकते हो कि मैं ना कोर्स का फ़ी लेता हूँ, ना एक रुपया लेता हूँ, ना ही आपसे कुछ भी आ, कुछ भी आपको एक रुपया पैसा नहीं लेता हूँ, और आपकी मदद बेझिझक दिल से करता हूँ और हंड्रेड परसेंट सही डायरेक्शन में करता हूँ। मैं ये नहीं बताता हूँ कि आप गलत डायरेक्शन में जाओ, सब्जेक्टिव यहाँ से पढ़ो, ऑब्जेक्टिव जैसे तैसे पढ़ो। तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, और आप अगर नहीं सपोर्ट करोगे तो आने वाले झारखंड में भविष्य क्या होगा शिक्षा का आप खुद जान सकते हो। तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, वीडियो बनाकर आप भेजिए टेलीग्राम में, ठीक है, और सच्चाई बताइए, ठीक है। अब डरिए मत, हम हैं आपके साथ, ठीक है। अब जो भी सच्चाई वो बताइए। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।